अस्सलाम वालेकुम क्या हाल चाल है आप लोगों के? और यहाँ सुबह हो गई थी, मैं और मेरे हस्बैंड नाश्ता कर चुके थे। फिर हमने सोचा कि हमें मैट्रेस लेना था अपने बेड का, जो बहुत ख़राब हो गया था। तो बच्चे अभी सो ही रहे थे, तो मैं और मेरे हस्बैंड निकल गए कि हम जल्दी से, क्योंकि घर के पास ही शॉप है और हमें ज़्यादा सर्च नहीं करनी थी, हम पहले देख चुके थे। तो बस हम यहाँ पर उसको फ़ाइनल करने आए थे कि पेमेंट दे दें और वो डिलीवरी कर देगा घर पे। हमें स्प्रिंग मैट्रेस चाहिए था, तो बस हमने ये मास्टर सेलिस्ट का लेना था, तो यहाँ पर हमने ये बुकिंग कराई और उसने कहा कि मैं डेढ़ से दो घंटे में घर पे डिलीवर कर दूँगा। बस फिर हम जल्दी जल्दी घर गए और मेरे हस्बैंड ने कपड़े चेंज किए और उसके बाद हम आ गए चेस। और यहाँ से मुझे कुछ कप्स और बॉटल्स लेनी थी। किसी ने मुझे बताया कि यहाँ अच्छी मिलेंगी, यहाँ बहुत रश था। और ख़ैर बच्चे नहीं थे तो हम इजीली जा सके। तो यहाँ पर मुझे ये जग अच्छे लगे, बहुत कलरफुल से और प्यारे प्यारे से थे। आ, लेकिन खैर मुझे लेने नहीं थे क्योंकि शीशे के हैं और बच्चों के घर में ज़रा ये सेफ़ नहीं है। इससे पहले भी मैं लेकर आई थी तो उन्होंने तोड़ दिए थे। और ये ऑयल की बॉटल्स मुझे बहुत पसंद आई, लेकिन वही कि शीशे के थे और मैं लेती तो अल्लाह ना करे टूट जाता, कुछ करता। और ये डिस्पेंसर था पानी के लिए, या आप कुछ भी रखें। प्लास्टिक के ग्लास मुझे बहुत अच्छे लगे, ये कप्स थे और ज़्यादा महंगे भी नहीं थे, एक सौ पच्चीस रुपये के थे। खैर फिर मैं यहाँ पर आ गई और मुझे कप्स अच्छे लगे, लेकिन मेरे हस्बैंड को बहुत साइज़ बड़ा लग रहा था नॉर्मल रूटीन के हिसाब से, तो खैर मैंने नहीं लिया। बच्चों के लिए ये प्लेट्स मैंने उठाई और फिर मैं ये बॉटल्स देख रही थी। अगेन ये फिर शीशे की थी तो मुझे ये नहीं लेनी थी। और उसके बाद मेरे हस्बैंड मेरे बेटे के लिए थर्मस देख रहे थे स्कूल के लिए, तो हमने थर्मस लेना था उसके लिए। अच्छे रिजनेबल प्राइस थे और ये इनमें पानी बहुत देर तक ठंडा रहता है, तो मेरे बच्चों की कोशिश होती है, मेरी भी होती है कि मैं इसी में दूँ ताकि वो सुकून से पी लें। गर्म पानी होता है तो वो पानी ही नहीं पीते और फिर वो इसलिए खैर हमने ये लिए। और मुझे ये कंटेनर्स बहुत अच्छे लगे, छोटे छोटे से थे। और क्या फ्रिज में कभी चटनी या कोई ऐसी चीज़ रखें तो आप इसमें रख सकते हैं। और उसके बाद ये मुझे अच्छा लगा, स्ट्रॉबेरी की प्लेट थी बहुत छोटी सी, बहुत ज़बरदस्त लग रही थी। और ये छोटे छोटे से प्याले, इसमें आप अचार या चटनी रख के फ्रिज में रख सकते हैं। और अच्छा था, बहुत महंगा नहीं था, लेकिन खैर मुझे भी ज़रूरत नहीं थी तो मैंने बस ऐसे ही थोड़ा सा विंडो shopping करी, घूमी। और बच्चे नहीं थे तो सुकून से मैं देख सकती थी, वरना तो बच्चों को हर चीज़ होती है कि बस ये भी ले लें, वो भी ले लें। और ये इस तरह की कुछ चीज़ें पड़ी हुई थी, खैर मुझे लेनी नहीं थी और अच्छी लगी। और ये मुझे कॉफ़ी बीटर दिखा, ये मेरे हस्बैंड मुझे लाके पहले दे चुके हैं, तो मुझे ज़रूरत तो नहीं थी, लेकिन ये काफ़ी अच्छा रहता है। और ये लाइटर थे, लाइटर मुझे बहुत बेहतरीन लगे क्योंकि आगे से ये मुड़ जाते हैं और सीधा हो जाते हैं। और बस फिर मुझे ख़ैर ना लाइटर लेना क्योंकि मेरा इलेक्ट्रिक स्टोव है तो मुझे ज़रूरत नहीं होती है। इमरजेंसी के लिए माचिस रखी होती है। बच्चों वाले घर में इस तरह की चीज़ें मुझे डर ही लगा रहता है। फिर मैं आ गई थी अपनी बेटियों के फ़ेवरेट सेक्शन में क्योंकि उनको तो बस जब हो तो अम्मा बाहर जाएँ तो वो कुछ पोनियाँ और हेयर बैंड मेरी छोटी वाली बेटी को इन सब का बेतहाशा शौक़ है। तो मैंने कुछ यहाँ से पोनियाँ ख़रीदी, ली, ये मुझे कोई डिफरेंट सी लगी, पता नहीं अच्छी खैर लेने वाली तो नहीं थी लेकिन बस मैंने पता नहीं क्यों वीडियो बना ली। फिर मुझे कुछ हेयर बैंड्स दिखे तो मैं हेयर बैंड्स लेने आ गई। लेकिन मुझे हेयर बैंड्स खैर यहाँ पर पसंद नहीं आए। मैं पिछले हफ़्ते बच्चियों के लिए ले आई थी हेयर बैंड जाके तो मैंने वो लिए। और बस फिर हम यहाँ से निकले और घर पहुँचे और जल्दी जल्दी बस मैंने बच्चों को, क्योंकि बच्चे उठ चुके थे और उनको सुबह उठ के वो फ्रूट्स खा लेते हैं, फ़ौरन वो नाश्ता नहीं करते हैं तो बस मैंने यहाँ पे के के सीख कबाब और ये हो रेडीमेड जो पराठे होते हैं इनको मैंने रोल बनाया। ये मेरे बड़ा बेटा और बेटी खा लेते, छोटी बेटी को तो मेरे बहुत ही परेशानी से वो खाती है तो वो तो खैर उसने नहीं खाया, लेकिन मेरे दोनों बड़ों बच्चों ने, ज़ैन ने और मिनहल ने उन्होंने फिर मैंने उनको ये रैप्स बना के दे दिए थे, उनको इसमें कुछ भी नहीं डालना था। तो बस मैं यहाँ पे फ़ारिग हो गई थी ये करके और जल्दी से फिर मैंने चढ़ाया खाना और क्योंकि मेरी सास को आना था तो मैंने पाए निकाले, इसको धो के रख लिए थे और ये दो पाए थे गाय के, हम भैंस के नहीं पकाते हैं। इसमें मैंने तीन बड़ी प्याज़ें और शान का मसाला और बाकी अपने घर का मसाला मिला के इसमें मैंने ये डाला था। अगर आपको रेसिपी चाहिए हो तो आप मुझे कमेंट्स करें तो मैं नीचे आपको रेसिपीज़ भी शेयर कर दूँगी। और ख़ैर उसमें मैंने फिर तकरीबन डाला एक से डेढ़ कप ऑयल। ज़रा पाए हैं तो वो प्रॉपर सही से पके हुए हों, तेल, लहसुन, अदरक मसाला तो वो ज़रा उसकी हींग ख़त्म हो जाती है, वरना वो ज़रा रह जाती है। ख़ैर यहाँ पर मैंने इसमें लहसुन डाला, तकरीबन तीन टेबल स्पून लहसुन और तीन टेबल स्पून अदरक डाला। मैं अदरक लहसुन पीस के रख लेती हूँ तकरीबन एक किलो या आधा किलो में डिपेंड करता है जिस मुझे जिस तरह से भी होता है तो मैं पीस के फ्रिज में रख देती हूँ, ये मुझे बड़ा इजी रहता है। ज़्यादा हो जाता है तो मैं फ्रीज़ भी कर देती हूँ और इससे बड़ी आसानी रहती है कि आपको हर दफ़ा पीसना नहीं है। खैर फिर उसके बाद मैंने इसको अच्छी तरह से भून लिया था। मैं भूनते वक्त की तस्वीर वो वीडियो बनाना मैं भूल गई, दूसरे कामों में मसरूफ़ हो गई थी सफाई वफाई में, तो मैंने लेकिन मैंने इसको अच्छे से बहुत सही से भूना था तकरीबन आधे से पौन घंटा और आप इसको अच्छे से भून लें। उसके बाद मैंने फिर इसको जब ये भुन गया मैंने चखा तो थोड़ी सी मुझे मिर्चें कम लग गई थी तो मैंने मिर्चें ऐड कर दी थी और उसके बाद बस मैंने इसमें पानी डाल दिया। पानी आप इतना डालें कि आप कुकर में तकरीबन एक घंटा गलेगा, तो वो हिसाब तो अमूमन सबको पता ही होता है जिस जो भी किचन में काम कर रही होती हैं। तो बस मैंने इसमें पानी डाला और इसको मैंने चला दिया था। उसके बाद मैं इसको अब बंद कर दूँगी तकरीबन एक घंटे के लिए। तो यहाँ पर मैंने इसको बंद कर दिया और सीटी डॉल लगा दी थी। तो तकरीबन ये उसके बाद एक घंटा पका। उसके बाद जो मैंने खोला है तो उसकी शक्ल ये कुछ इस तरह की थी। पूरे पाए बहुत ज़बरदस्त तरीके से गल गए थे और बहुत बेहतरीन था। मैंने चखा था तो नमक मिर्चें सब सही थी। बस अब इसके बाद मैंने इसमें डालना है धनिया और मिर्चें और उसके बाद मैं इसको थोड़ी देर पका लूँगी। और बस उसके बाद जब ये पक जाए तो आप इसका चूल्हा बंद कर दें। हमारे यहाँ जब पाए रेडी हो जाते हैं तो उसके बाद हम प्याज और थोड़े से ऑयल में भगार बना के जैसे प्याज फ्राई करते हैं और हम इसमें डाल देते हैं। तो वो मैंने अभी नहीं किया था, वो मैंने कहा मैं रात में खाने के वक्त करूँगी। तो बस यहाँ पर ये रेडी हो गया है और अब मैं इसको चूल्हा बंद कर दूँगी और बस बघार लगा दूँगी।
और बस यहाँ हो गई है रात और मैं सारे कामों से हो गई हूँ फ़ारिग। और बस अब हम खाना खाएंगे और बच्चों का कल स्कूल है तो वो स्कूल जाएंगे और मुझे उनके कपड़े वपड़े इस्त्री करने हैं, बस मैं वो करूँगी। और उसके बाद करूँगी आराम, क्योंकि कल सुबह से फिर वही रूटीन स्टार्ट हो जाएगा। तो अब इंशाल्लाह मिलेंगे आपसे अगले व्लॉग में। और हो सकता है कि क्योंकि हम ये तीन बहनों का व्लॉग था तो मे बी कल मेरी छोटी वाली बहन जो बिस्मा है, जो उस दिन दावत में मेरे घर पे कटर्स बना के लाई थी, तो मे बी वो अपलोड करे कोई दूसरी वीडियो, तो आप उसकी वीडियो एंजॉय कीजिएगा। अगर नहीं कर पाएगी तो फिर इंशाल्लाह मैं ही कोई वीडियो अपलोड करूँगी। और आप बताइएगा कि आप किस तरह की वीडियो देखना चाहते हैं, तो मैं उसी तरह की वीडियो बनाऊँगी। तो इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी अगले व्लॉग में। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।